फ्रेंड्स, वैशाली किचन में आपका स्वागत है। आज हम पुदीने के पत्ते नहीं, पुदीने के डंठल का इस्तेमाल करने वाले हैं। उससे ही जुड़ी एक रेसिपी बनाने वाले हैं और उसके लिए आपको मेरी पूरी वीडियो देखनी पड़ेगी। चलो तो हम देखते हैं ये कौन सी चीज़ बनने वाली है। मैंने पुदीना लिया है और उसके पत्ते निकाल के साइड में रख दिए और पुदीने के डंठल में से भी एक्स्ट्रा कचरा निकाल लिया है। अब हम इसे धो लेंगे। और धो के इसे हम एक पेपर पे सुखा लेंगे। हमें इसे घर में सुखाना है दो दिन तक। पूरे दो दिन तक हमें इसे सुखा लिया है। आप देख सकते हो ये सूख गया है। अब हम इसे इकट्ठा कर लेंगे और इकट्ठा करके हम इसे काट लेंगे। यहाँ पे मैंने पुदीने के डंठल, kala namak, जीरा, Kali mirch, सफ़ेद नमक और sabut dhaniya लिया है। kala namak हमें ऐसा लेना है। अब हम गैस चालू करेंगे और उस पर एक पैन रख देंगे और उसमें ये पुदीने के डंठल हम सेक लेंगे। हमें हल्का ही सेकना है। अब हम इसे एक डिश में ले लेंगे और उसी पैन में हमने ये जीरा, धनिया और Kali mirch को भी डालना है और इसे भी हमें हल्का हल्का सेक लेना है। आप देख सकते हो मैंने इसे हल्का ही सेका है। अब हम इसे ठंडा होने के बाद इसमें kala namak और सफ़ेद नमक डालेंगे और इसे हमें एक मिक्सी जार में लेना है और इसका हम एक फ़ाइन पाउडर बनाएंगे। ये बन के रेडी है हमारा छाछ का मसाला। ये आप छाछ में, रायते में, फ्रूट पे, सलाद पे, सब पे डाल सकते हो। अब हम इसे कांच की बॉटल में निकाल लेंगे। आप चाहे तो पुदीने के पत्ते भी सुखा के इसमें डाल सकते हो। ये मसाला आप एक साल दो साल तक स्टोर कर सकते हो, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। ये मसाला वाली छाछ आप ज़रूर ट्राई करना, ये मसाला आप ज़रूर बनाना और मुझे कमेंट्स में बताना आपको कैसे लगा। और मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना।